Hi friends, welcome to MKV special tech education. My dear friends, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं आपके सभी आगामी एग्ज़ाम जो कि टेक्निकल एग्ज़ाम हैं, like NCL technician, ISRO technician और यूपीआरवीएनएल टेक्नीशियन के एग्ज़ाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट MCQs वाली वीडियोज़ हम आपके लिए लेकर आए हुए हैं। तो डियर फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर लीजिए और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, जिससे कि इसी प्रकार के मोस्ट इंपॉर्टेंट MCQs वाले वीडियोस आप तक पहुंचते रहें। तो चलिए हम क्लास स्टार्ट करते हैं। हमारा 21 नंबर का क्वेश्चन है, Which angle is determined by the helix angle in drill bit, यानी ड्रिल बिट में हेलिक्स कोण किस कोण से निर्धारित होता है। आपको पूछा गया है कि ड्रिल बिट में जो हेलिक्स एंगल होता है वो किस कोण से निर्धारित होता है। आपको ऑप्शंस दिए गए हैं point angle, rake angle, chisel angle और क्लियरेंस एंगल। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, आपको पूछ लिया गया है कि ड्रिल बिट में जो हेलिक्स एंगल होता है वो किस एंगल से निर्धारित होता है। तो आपको डिफरेंट डिफरेंट टाइप के ऑप्शंस दिए गए हैं। डियर फ्रेंड्स, मैं आपको एक डायग्राम के माध्यम से आपको यहाँ समझाना चाहूँगा। ठीक है, ये आपकी वर्किंग सरफेस है, आपकी वर्किंग सरफेस हो गई। ठीक है, यहाँ आपका जो है ड्रिल है या फिर चीजल है। ठीक है, ये चीजल मान लो या ड्रिल मान लो आप, जो भी है ना, ड्रिल है ये आपका। ये जो ड्रिल है ये आपका ड्रिल हो गया है। आप यहाँ से जो ये जो इसके बीच में एंगल है, एक एंगल यहाँ बन रहा है, आप देख पा रहे हैं कि एक एंगल जो है यहाँ बन रहा है, ये एंगल है ना। और आप ये भी देख पा रहे हैं कि एक बीच में पॉइंट एंगल बन रहा है। एक एंगल कौन सा बन रहा है, एक एंगल ये बन रहा है, है ना। तो यहाँ से यहाँ तक जो है एक एंगल हो चुका है और एक एंगल आपका जो है यहाँ से यहाँ तक हो चुका है और लास्ट एंगल आपका ये यहाँ से। तो आप इसको कौन सा एंगल कहते हैं, इसको आप क्लियरेंस एंगल कहते हैं, इसको आप रैक एंगल कहते हैं और इसको आप पॉइंट एंगल कहते हैं। ठीक है, तो आपका ये हो गया क्लियरेंस एंगल वन नंबर का, टू नंबर का आपका हो गया रैक एंगल और थ्री नंबर का आपका हो गया पॉइंट एंगल। तो अब आपको यहाँ बताना है कि जो ड्रिल बिट है इसमें हेलिक्स कोण किस कोण से निर्धारित होता है, है ना। तो आपको यहाँ पर देख पा रहे हैं आप, अगर हम बात करें क्लियरेंस एंगल की, है ना, तो क्लियरेंस एंगल को क्या कहेंगे कि ये जो एंगल है लिप को क्लियरेंस देने के लिए बनाया जाता है। ड्रिल बिट की जो लिप होती है उसको क्लियरेंस देने के लिए यह जो एंगल है ये बनाया जाता है। ठीक है, इसके अलावा ये अगर इसकी बात करें सात डिग्री से पंद्रह डिग्री तक ये एंगल रखा जाता है। और ये कोण जो होते हैं कड़ी धातुओं के लिए कम और मुलायम धातुओं के लिए अधिक रखे जाते हैं। यानी आपको हार्ड धातु है तो लेस रखेंगे यानी कम रखेंगे और सॉफ्ट धातु है तो ज़्यादा रखेंगे, है ना।
तो डियर फ्रेंड्स, इसी प्रकार हम आगे भी जो है हेलिक्स एंगल के बारे में जानेंगे। तो हेलिक्स एंगल जो होता है, हेलिक्स एंगल ड्रिल पर फ्लूट्स जिस कोण में बने होते हैं उसे हेलिक्स एंगल कहते हैं। आपका अगर जो ड्रिल है उसमें जो फ्लूट्स जो होते हैं जिस एंगल में बने होते हैं ना, उसे आप क्या कहते हैं, हेलिक्स एंगल कहते हैं, ठीक है। इसी प्रकार आप देखेंगे रैक एंगल। रैक एंगल क्या होता है? रैक एंगल कटिंग वाली सरफेस तो आपने देखी है, कटिंग वाली सरफेस और टेजेंट सरफेस जिसको कहते हैं, ठीक है। ये पॉइंट एंगल था आपका, यहाँ पर आपका ड्रिल बिट लगा हुआ है तो इसके बीच में और इसके बीच में जो एंगल है, है ना, यानी आपकी ड्रिल का रैक एंगल, कटिंग वाली सरफेस और फेस पर टेजेंट के बीच का जो कोण होता है, है ना, फेस पर टेजेंट के बीच का जो कोण होगा उसको हम रैक एंगल कहेंगे। इस कोण से जो है चिप्स अलग होते हैं। क्या अलग होते हैं? चिप्स अलग होते हैं और कटिंग हमारी सुविधाजनक बन जाती है। तो डियर फ्रेंड्स, ये जीरो से जो है, जीरो से होता है पच्चीस डिग्री से तीस डिग्री के बीच भी होता है ये एंगल, या तो जीरो होता है या फिर पच्चीस डिग्री से तीस डिग्री के बीच इस कोण की वैल्यू होती है, है ना। तो आपने ये कोण के बारे में जाना। अभी हम आपको बताएंगे कि जो ड्रिल बिट में हेलिक्स एंगल होता है वो किस कोण से निर्धारित होता है। तो जो ड्रिल बिट होता है उसमें हेलिक्स कोण की अगर हम बात करें तो वो रैक एंगल से डिफाइन होता है। तो आपका ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर जो है करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन हम देखते हैं, what is the use of reamer, यानी रीमर का उपयोग क्या है, रीमर का क्या उपयोग है बताइए। Drill a hole, enlarging a hole, threading a hole या finishing to correct size of the drilled hole, यानी ड्रिल किए गए छेद के सही आकार की फिनिशिंग करना। तो रीमर के उपयोग के बारे में हम जानेंगे। रीमर का उपयोग यहाँ पर देखेंगे कि क्या होता है, ठीक है। तो रीमर का उपयोग जो होता है ड्रिल किए गए छेद के सही आकार को फिनिश करता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका, what is the purpose of type N twist drill. Type N twist drill का उद्देश्य क्या है? कठोर मटेरियल के लिए इस्तेमाल करना, भंगुर सामग्री के लिए इस्तेमाल करना, नरम और सख्त सामग्री के लिए उपयोग करना, या फिर निम्न कार्बन स्टील के लिए उपयोग किया जाता है, या सामान्य, है ना। तो यहाँ पर सामान्य शब्द दिख रहा है जो कि नॉर्मल से आता है, तो यहाँ पर जो है ऑप्शन नंबर आपका डी करेक्ट हो जाएगा। एक्चुअल जो है ट्विस्ट ड्रिल का हेलिक्स एंगल के आधार पर जो ड्रिल होते हैं तीन प्रकार के होते हैं। आपका एच टाइप होता है, हार्ड, नॉर्मल और सॉफ्ट, है ना। तो आपका यहाँ पर नॉर्मल पूछा गया है, यानी एन टाइप ट्विस्टर ड्रिल के बारे में पूछ लिया गया है, तो आपका यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा डियर फ्रेंड्स। चलिए अगला क्वेश्चन आपको पूछ लिया गया है कि which reamer will have a long taper lead, कौन से रीमर में लंबा टेपर लीड होता है, हैंड रीमर या सॉकेट रीमर, और ऑप्शंस आपको दिए गए हैं। तो यहाँ पर जो है ऑप्शन नंबर बी हमें मिल जाता है कि सॉकेट रीमर में लंबा टेपर लीड होता है। ठीक है, आपका करेक्ट ऑप्शन जो है बी नंबर का हो जाएगा। आपका अगला क्वेश्चन है what is the function of pilot in the hand reamer with pilot, यानी पायलट के साथ हैंड रीमर में पायलट का क्या कार्य होता है। तो होल के आकार को सही रखने के लिए, या फिर होल से बर को दूर करने के लिए, या फिर रीमर को सुचारू कार्यप्रणाली प्रदान करने के लिए, या फिर रीमर को रीम्ड होल वाले होने वाले होल के साथ कॉन्सेंट्रिक करने के लिए। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा 25 नंबर क्वेश्चंस का कि जो पायलट के साथ हैंड रीमर में पायलट का कार्य होता है रीमर को रीम्ड होने वाले होल के साथ कॉन्सेंट्रिक करने के लिए किया जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन है आपका which decides the point angle of drill, यानी ड्रिल के बिंदु कोण को कौन तय करता है। आपका जो ड्रिल का बिंदु कोण होता है उसको कौन तय करता है, ड्रिल मटेरियल, जॉब मटेरियल, काटने की गति या ड्रिल का साइज। तो डियर फ्रेंड्स यहाँ हम आपको बताएंगे कि जो ड्रिल के बिंदु कोण होते हैं उनको तय करने के लिए आपका ऑप्शन नंबर बी आता है, यानी जॉब मटेरियल। जॉब मटेरियल के आधार पे ही जो है बिंदु कोण निर्धारित किए जाते हैं, यानी पॉइंट एंगल निर्धारित किए जाते हैं किसके, ड्रिल के। तो आपका ऑप्शन नंबर बी जो है यहाँ करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है आपका what is the drill size for reaming a ten M M hole if under size is zero point two M M and over size is zero point zero five M M. चलिए आपको यहाँ पर बोला गया है कि 10 एम एम के छेद की रीमिंग करने के लिए ड्रिल आकार क्या होगा अगर अंडर साइज 0.2 एम एम और ओवर साइज 0.05 एम एम है। तो डियर फ्रेंड्स यहाँ पर आपको जो है ड्रिल आकार बताना है। इसमें आप रीमर में आपने देखा होगा ड्रिल साइज बराबर होता है रीमर का साइज, रीमर साइज है ना, reamer size minus under size plus over size, ठीक है, under size plus over size. आप देखते हैं reamer size minus under size, under size plus over size, ये आपका फॉर्मूला होता है। आप रीमर आपको 10 का दिया गया है, आप अंडर साइज की वैल्यू आपको दी गई है point two plus over size zero point zero five. जब आप इसको आप ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा, आपका हो जाएगा यहाँ पर ten minus zero point two five, ठीक है। अभी आप इसमें से माइनस जब करेंगे तो आपका निकल के आएगा 9.75, जो कि आपको ऑप्शन नंबर बी में मिल जाता है, ठीक है, यानी आपका ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन आपको पूछ लिया गया है अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछ लिया गया है। आपका अगला क्वेश्चन है what is the name of the tool, यानी इस टूल का नाम आपको बताना है कि क्या है इस टूल का नाम। ये टूल दिया गया है, स्टोन ड्रेसर है, डायमंड ड्रेसर है, स्टार व्हील ड्रेसर है या एब्रेसिव स्टिक ड्रेसर है। तो यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है ये स्टार के फॉर्म में है, यानी आपका सी नंबर करेक्ट हो जाएगा कि ये स्टार व्हील ड्रेसर है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है which indicates the strength of bond in grinding wheel, यानी कौन ग्राइंडिंग व्हील में बॉन्ड की ताकत को इंगित करता है। डियर फ्रेंड्स, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप ध्यान से पढ़िए। आपको यहाँ क्वेश्चन घुमा के पूछ लिया गया है कि कौन सा ग्राइंडिंग व्हील है जो बॉन्ड की जो है स्ट्रेंथ को इंगित करता है, है ना। ग्रेड है, ग्रेड है, स्ट्रक्चर है या ग्रेन साइज है। तो डियर फ्रेंड्स, इसका ऑप्शन नंबर जो है बी आ जाएगा करेक्ट। ठीक है, 29 का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा कि जो ग्रेड होता है ग्राइंडिंग व्हील में बॉन्ड की ताकत को इंगित करता है। चलिए अगला क्वेश्चन है what is the name of the defect if the surface of the grinding wheel develops smooth and shining appearance, यानी उस दोष का क्या नाम है अगर ग्राइंडिंग व्हील की सतह चिकनी और चमकदार हो जाए। डियर फ्रेंड्स, आपका जब कभी ग्राइंडिंग व्हील चिकना, ग्राइंडिंग व्हील की जो सतह होती है चिकनी और चमकदार हो जाती है तो कहते हैं कि पहिया ग्लेज्ड हो गया है, यानी उसमें ग्लेजिंग का दोष होता है, यानी आपका ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं why agricultural equipment is made up of wrought iron, यानी क्यों कृषि उपकरण रॉट आयरन से बनते हैं। कम लागत के कारण, भारी वजन के कारण, घिसावरोधी के कारण या जंग प्रतिरोधी के कारण। तो डियर फ्रेंड्स, जो एग्रीकल्चरल इक्विपमेंट होते हैं वो जंग प्रतिरोधी होते हैं। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर। एग्रीकल्चरल इक्विपमेंट का यूज़ जो है आपको बरसात के मौसम में भी करना होता है, तो उस टाइम इसमें क्या होता है, जंग लगने के ज़्यादा चांस होते हैं किसी अदर मेटल में, तो इसलिए एग्रीकल्चरल इक्विपमेंट में कोरोजन रेसिस्टेंट मटेरियल्स का इस्तेमाल किया जाता है, यानी ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। आपका अगला क्वेश्चन है what is the name of the part marked X in, यानी ब्लास्ट फर्नेस में एक्स के रूप में जो चिन्हित भाग है उसका नाम आपको बता देना है कि इस भाग को आप क्या कहते हैं। यहाँ आपको ब्लास्ट फर्नेस दिखाई दे रही है और इसमें एक्स से चिन्हित भाग दिखाई दे रहा है। ये टॉयर्स है या मोल्टन स्लैग है या मोल्टन आयरन है या टैपिंग होल है, तो आपको एक्स से चिन्हित भाग का नाम बताना है जो कि टॉयर्स है, यानी ऑप्शन नंबर ए आपका यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। आपका अगला क्वेश्चन है what is the range of carbon content in cast iron alloy, यानी कास्ट आयरन एलॉय में कार्बन कंटेंट की रेंज कितनी होती है। तो आपका ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, जो कि सबको पता है कि कास्ट आयरन में कार्बन की मात्रा दो से चार प्रतिशत होती है, है ना। बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। आपका अगला क्वेश्चन है, आपको पूछ लिया गया है कि यहाँ पर जो what is the name of the part marked X in vernier micrometer, यानी वर्नियर माइक्रोमीटर में जो एक्स से चिन्हित भाग है उसका नाम क्या है। ठीक है, यहाँ पर एक्स से चिन्हित एक भाग है, उसको आप क्या कहते हैं, तो इसको आप जो है एनविल कहेंगे, बैरल कहेंगे, थिम्बल कहेंगे या रैचेट स्टॉप कहेंगे। तो एक्स से चिन्हित भाग को हम थिम्बल कहते हैं, जो कि ऑप्शन नंबर यहाँ पर हमें सी मिल जाता है, जो कि करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा, what is the method of removing the broken stud, यानी टूटे हुए स्टड को हटाने की विधि। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं ये स्टड टूट गया है, ये प्रिक पंच है और ये हैमर है, है ना। तो आप जो टूटे हुए स्टड को किस प्रकार निकालेंगे ये पूछ लिया गया है। तो यहाँ पर ऑप्शंस आपको दिए गए हैं कि इजी आउट मेथड से निकालेंगे, प्रिक पंच मेथड से, या मेकिंग ड्रिल होल मेथड से, या using square taper punch method से। तो यहाँ पर प्रिक पंच आपको दिखाई दे रहा है, यानी ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है आपका, what is operation of bevelling the end of a drill hole, यानी एक ड्रिल किए गए छेद के अंत को बेवलिंग का कार्य क्या है। ड्रिल किए गए छेद के अंत को अगर बेवल कर दिया जाए तो उसे हम काउंटर सिंकिंग कहते हैं, जो कि हमें ऑप्शन नंबर डी में मिलता है, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हर एग्जाम में पूछा जाता है। आपका अगला क्वेश्चन है, what is the effect if clearance angle is incorrect, यानी यदि क्लियरेंस कोण गलत है तो क्या प्रभाव होगा। ओवर साइज होल बनेंगे, ओवर हीटेड ड्रिल बनेंगे, ओवर हीटेड ड्रिल होगा, या रफ होल बनेंगे, या ड्रिल टूट जाएगा। तो डियर फ्रेंड्स, यदि क्लियरेंस कोण गलत है तो जो है आपका ड्रिल क्या होगा, ओवर हीट होगा, जो कि ऑप्शन नंबर बी में मिल जाता है, है ना। चलिए अगला क्वेश्चन है आपका, what is the name of part marked X, यानी एक्स के रूप में चिन्हित भाग को आपका नाम बताना है। जो एक्स से चिन्हित भाग यहाँ पर दिखाई दे रहा है इसे आप हील कहेंगे, कटिंग एज कहेंगे, पोजीशन रेक एंगल कहेंगे, या वो इसमें पॉजिटिव लिखा है, यहाँ मिस्टेक हो गया है ना, पॉजिटिव रेक एंगल है और नेगेटिव रेक एंगल है। तो डियर फ्रेंड्स, यहाँ एक्स के रूप में चिन्हित भाग को जिसे आप देख पा रहे हैं इसे हम नेगेटिव रेक एंगल कहते हैं, जो कि हमें ऑप्शन नंबर डी में मिल जाता है। अगला क्वेश्चन है आपका, which reamer is used for reaming internal metric Morse tapered holes, यानी आंतरिक मैट्रिक मोर्स टेपर्ड होल्स की रीमिंग करने के लिए किस रीमर का उपयोग किया जाता है। तो हेलिकल फ्लूट रीमर, पायलट के साथ hand reamer, taper pin hand reamer या पैरेलल सैंक के साथ सॉकेट रीमर। तो जो है आप आंतरिक मैट्रिक मोर्स टेपर्ड होल को रीमिंग करने के लिए समानांतर सैंक के साथ सॉकेट रीमर का इस्तेमाल करते हैं। ऑप्शन नंबर डी आपका यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। आपका अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि name the type of the reamer, यानी इस रीमर का आपको नाम बताना है। आप रीमर देख लीजिए, इसके ऑप्शंस देखते हैं हम। हैंड रीमर है, हेलिकल रीमर है, मशीन रीमर है या टेपर पिन रीमर है। तो डियर फ्रेंड्स, ये जो है दिखाए गए चित्र में आपको जो है हैंड रीमर दिखाई दे रहा है, जो कि ऑप्शन नंबर ए में मिलता है, यानी ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट हो जाएगा, जिसे हम हैंड रीमर कहते हैं। ठीक है, तो आपका यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। तो डियर फ्रेंड्स, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट MCQ हैं जिसका हमने आपके साथ डिस्कशन किया हुआ है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो आप इसे लाइक कीजिए और चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।